शिवराज ब्रांड से मुकाबले की तैयारी नए केमपेंड पर बहस गर्माई कॉंग्रेस का नारा लड़की हूँ लड़ सकती हूँ लाड़ी लक्ष्मी वर्सेस लड़की हूँ लड़ सकती हूँ मद्दप्रदेश में भी आखिरकार कॉंग्रेस का लड़की हूँ लड़ सकती हूँ केमपेंड लॉंच हो गया भले ही महिला कॉंग्रेस के बैनर तले हुआ लेकिन हो गया यूपी की जमीन और प्रियंका गान्दी की सोच से निकला ये नारा एमपी को कितना भाएगा इसे भी परखा जाना है वैसे फिलहाल ये सवाल जरूर खड़ा होता है कि जब एमपी में यूपी जैसे हालात नहीं है तो स्यासत भी जुदा है तो फिर इस कैमपेंड को लाने की पीछे मंसा क्या है क्या वाकई प्रदेश में महिलाओं के लिए कौंग्रेस के आरोब जैसी इस्तिती है या फिर वजह कुछ और है क्योंकि यहां सियम शिवराज को प्यार से मामा भी कहा जाता है वो बहलों के भाई हैं उनके लिए बच्चे बच्चियां भांजे भांजिया लाड़ी लक्ष्मी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी योजनाएं तो देश भर में पापुलर है इस्तानी निकाय के चुनाओं में भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने और हमारे यश्यश्वी मुख्मंती थे शिवराज सिंग जी चोवन जी ने पचास प्रतिशत का आरक्षन महिलाओं बेहनों को दिया है वो बेटे बेटियों के मामा हैं, बेहनों के भाई हैं और भारती जन्ता पार्टी की सरकार मातों बेहनों के स्वावी मान, सम्मान और आत्मरक्षा के लिए निरंतर कारे करती है देखिए मुख्यमंत्री सिवराज सिंग चोहां जी ने पचास प्रतिशत इस्थानी निकायों आरक्षन देश में पहली बार किया महलाओं को तो क्या शिवराज की इमेज से लड़ने के लिए कॉंग्रेस नया केम्पेन लेकर आई है? क्या आधी आबादी की अधिकारी की बात करने वाली कॉंग्रेस पहले से सक्री शिवराज से लड़ पाएगी? क्या कॉंग्रेस का यूपी का दाओं एमपी में चल पाएगा? वैसे इस केम्पेन पर यूपी में भी सवाल उठने लगे हैं। केम्पेन पोस्टर की कतार में सबसे आगे खड़ी महिला टिकेट की रेस में पीछे छूट गई। पोस्टर गर्ड प्रियंका मौर्या ने आरोप लगाया है कि घूस ना दे पाने की वज़े से लख्णों की सरोजनी नगर विधान सवा सीट से उनका टिकेट काटा गया। और सच क्या है ये भी पक्के तोर पर कहना मुश्किल है क्योंकि यूपी में चुनाओ है हर कोई अपनी अपनी नाओं में सवार है नवश्कार मैं हुचरत दिविदी और हमारा आज का मुद्धा है कॉंग्रेस की लाड़ली लक्ष्मी तो बड़ा सवाल ये है कि क्या कॉंग्रेस लाड़ली लक्ष्मी के मुकाबल यानि उसके बरक्स उसके सामने अपनी ये यूजना जो उत्र प्रदेश में वो लेकर आ जोंगे और असली ताकत तब मिलेगी जब सरपंच पती और विधायक पती जैसे संबोधन पीछे चूटेंगे वो राजनीतिक दलों का काम नहीं है क्योंकि खुद राजनीतिक दलों से आने वाले चेहरे अपनी पत्नी को सिर्फ एक चेहरा बनाकर अपनी बेटी को सिर्फ एक चेहरा बनाकर राजनीति में उतार तो देते हैं लेकिन अपने लंबे अनुभाव का हवाला देकर यही कहते हैं कि अब तुम घर में बैठो काम हम सब देखेंगे तो असली स्वतंतरता लड़की या महिला की वो है जब वो स्वैम मोर्चे पर होगी और कहीं कोई कठिन नहीं होगी तो यह तो एक लंबी लड़ाई की बात है लेकिन सवाल यह है कि क्या मद्यप्रदेश में शिवराज जी की छवी जो मामा की है जहां वो बहनों के भाई हैं वहां भांजियों के मामा हैं भांजियों के मामा हैं और इस छवी को बहुत मजबूत माना जाता है परंबिक काल से मुख्यमंत्री के तौर पर इस चवी के साथ आगे बढ़ें जब वो प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष थे तब भी समाज के वंचित वर्ग को की लड़कियों को कन्यादान और उनके विवाह की प्रक्रिया से वो जुड़े थे विदीशा में निराश्रित बच्चियों का एक पूरा करीब करीब दस ग्यारा से ज़्यादा बच्चियां इसी रही जिनके जीवन लालन पालन और उनके विवाह का दाई तो शिवराज जी ने लिया है तो इसके मुकाबले ये योजना कितनी खड़ी होगी फिर मद्यप्रदेश में कॉंग्रेस को उत्तर प्रदेश की तरह क्या कोई प्रियंका जी जैसा चेहरा रहेगा जो ये बताएगा कि यहां एलेक्शन की कमान में इनकी बहुत एहम भूमिका है और ये खुद निरने कर स्वदेश जी डॉक्टर द्रुगेश केश्वानी है बीजेपी के युवाननेता प्रवक्ता उनका बहुत स्वागत करता हूं चैतन्य भट जी है वरिष्ट पत्रकार और राजनीति कुसलेशक जबलपूर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं भट साब पहला सवाल आप से ही लेकर हम आगे बढ़ते हैं किस तरह देखते हैं आप लड़की हूं लड़ सकती हूं और शिवराज जी की मजबूत जो चवी है मद्यप्रदेश में जहां वो एक तरह से कहें कि आदी आबादी के बीच में एक लोकप्री अनेता है उत्तर प्रदेश में लॉइन ओर एक ब प्रिभी उत्तर प्रदेश में लॉइन ओर और और महिलाओं की सुरक्षा एक बड़ा मसला आरंब से रहा है तो मद्यप्रदेश और उत्तर प्रदेश क्या ये कहां ठहरता है ये मसला जरा आपकी रियाक्शन जी जी नहीं देखिए शौरत जी हर पॉलिटिकल पार्टी चुनाओं के आसपास अपनी स्टेर्टी बनाती है कि उसको किस आधार पर मद्दाताओं के पास जाना है उत्तर प्रदेश का चुनाओं अभी सामने है जायर सी बात है कि प्रियंका गांदी उसका पूरी बागडोर समाले हुए हैं और मैं लड़की हूँ लड़ सकती हूँ यह जो एक नारा दिया है और इसके अलावा जो उनोंने वादा किया था कि हम 40 पीसदी मईलाओं को टिकट देंगे वह वादा उन्होंने अभी पूरा किया है 125 में से 40 पीसदी जो टिकटें हैं वो मैदाओं को दी ह उसमें बहुत सी ऐसी मैलाएं हैं जो कहीं न कहीं अन्याया से पीड़ित रही हो या उनका शोशन किया गया हो या उनके उपर जबरदस्ती के मामले लगा दिये गए हो तो ये एक तरीका तो है लोगों को अपनी तरफ लाने का क्योंकि मैलाओं के प्रति अभी भी ये समाज जो है वो पुरुषवर्चस समाज माना जाता है मैलाओं को उनके अधिकार और उनकी जो वास्तविक अधिकार होता है उस से उनको वंशित रखा गया है चाहे वो कोई भी प्रदेश हो राजनीती में भी आप देखिए कि 33% आरक्षन की बात बहुत लंबे समय से चल रही है ऐसा भी पार्टियां कहती है 33% आरक्षन देंगे लेकिन अभी वो उच्छ में कुछ हो नहीं पाया आप मत्रदेश विदान सबांबे भी देख लीजिए बहुत कम मैला हैं तो मुझे लगता है कि जो प्रियंका गांदी ने जो एक कैंपेंच चलाया है उसका असर मत्रदेश में कितना पड़ेगा ये तो अभी अभी एकदम से नहीं बताया जा सकता लेकिन इस से एक उर्जा जरूर आई है मत्रदेश में मत्रदेश में अभी आप देखिए कि आज हनुमान चालीसा का पार्ट किया गया कल भी सुन्दर कारण का पार्ट महिदा कांगरेस दौरा किया जा रहा है जिस पे भी काफी विवाद की स्थिती बनी थी लेकिन एक जन्त जो महिलाएं हैं कांगरेस से जुड़ी हुई या दीगर भी महिलाएं उनको ये लगने लगा है कि आप हमारे पीछे कोई ना कोई ऐसा एक बड़ी नेत्री है जो हम को हमारे अधिकार दिलाने के लिए प्रयत्निशील है तो उनको जैसा की महिला कांगरेस भी बूल रही है कि लड़की हूं लड़ सकती हूं कि इसका ये मतलब नहीं है कि लड़की तलवा लेके बा कुछ चेहरे बड़े अहम हो जाते हैं जैसे उत्तर प्रदेश में अगर राहुल गांधी योजना टिकेट की लांच करते तो शायद उतना प्रभाव नहीं होता लेकिन प्रियंका गांधी जो कि उत्तर प्रदेश में एक बड़ा चेहरा है पार्टी के लिए और चुकि खु स्वदेश जी ये चुनौती मद्यप्रदेश में रहेगी चेहरे की मैं बात कर रहा हूँ कैम्पेन आपका बहुत अच्छा है लड़की हूँ लड़ सकती हूँ बड़ा ही अट्रैक्टिव स्लोगन है और मन्शा भी उत्तर प्रदेश में जो आपकी पार्टी ने दर्शा में हो ऐसा कोई चेहरा आपके पास क्या मध्यप्रदेश में है सबसे पहले तो मैं बंसे लूज के दर्शकों को बता देना चाहता हूं कि आपको वधन्यबाद देता हूं कि आपने आज महला ससक्ती करण के ऐसे विसाय पर चर्चा करने के लिए हम सब को आमन्तित किया मता दिकार का अधिकार सबसे पहले कॉंग्रेस ने लिया कॉंग्रेस ने एक ऐसा कानुन भी बनाया इस दोर में जब महला सुरक्षद नहीं देख रही है तो एक ऐसा कानुन बना के तैयार किया निर्भेह जैसा जिसको अगर लागू कर दिया जाए धंक से उस पर अमल कर लिए जाए तो 30 सजाग के तक तक पहुंच जाएगा फांसी के तक पहुंच जाएगा तो उसमें प्रेंगा गांदी जी ने जो एक नारा दिया जो एक campaign चलाया यह campaign नहीं एक मजबूती देने का एक platform है तयारी है जैसा आपने अपनी उसमें बताया अभी प्रतिभाओं को आगे लाना उनको ससक्त बनाना अगर वो राइनीती में है तो राइनीती में उनको उनका उत्थान कराया जाने हर platform को देना और इसको आज ही क्यों चुना है आज हम देख रहे हैं कि दक्षण के सुर्य उत्तर में प्रवेश कर रहे हैं दक्षण negativity लाता है और उत्तर सकारात्मक उर्जा से लवरेज है सकारात्मक विचारधारा को ताकत देता है निश्चत रूप से आज उनका किया गय है यह कार और पवन्पुत्र हनुमान जी का हनुमान चालीसा सुरू करने का अर्था यह हनुमान जी कैसे है कि इन्हों ने लंका का देहन कर दिया था तो हनुमान जी का सुरू किया है तो मद्द प्रदेश में होने वाले महिलाओं के इत्याचार के लिए यह लड़की लड़ सकते हूं यह सक्षम होगी ताकत बर होगी और निश्य दूरूप से बदलाओ क्यों और मतब्रदेस होगा एक दोनों से आप दोनों से सवाल है आपके परिवार में कितनी महिला है सुदेश जी राजनीती में हैं अभी बहू राजनीती में आने के लिए आतर नहीं उस है आप कहा रहे हैं देखो यह तो चहरा होना नहोना यह हम पर नर्भर नहीं करता हम समाज में फिर भी उनकी संभावना इसके पहले तो संभावना भी नहीं थी उसके पहले परिवार में महला कोई राजनीती में नहीं थी यह कारण जान सकता हूं सर्थ कारण यही के सबसे बड़ी बात यह रही जैसे पुरुस प्रधान माल लेते हैं अपने देश को और महिला आपके हाँ कौन है राजनीती में दुरगेश जी महिला क्यों सर किसको सेवा को माध्यम चुनना है किसका क्या है तो निश्चत रूप से कल अगर आपकी जीवन पद के लिए पार्टी चुन रही है तो वो कहें कि आप मेरा नाम बढ़ा दीजे आप पीछे हो जाएं तो आपको जाएंगे देखिए हमारा संगठन है न वो सब को निश्चत उसे प्ते कार्यकरता का आकलन करता है खेर सर्व जे उत्तर मिल चुका है मैं आगे बढ़ता हूं आप मुद्धे पर आजाएंगे मैं समझ गया हूं जो मैं बात कम्मिनिकेट करना चाह रहा था दर्शकों तक भी पहुंच गई होगी जी तो लड़की हूं ल कोई सर्शक्ति करण के पद पर आपने अपने को पीछे रखकर महिला को आगे किया है क्या तो कितने जवाब मिलेंगे यह जान सकते हैं दुर्गेश जी मुद्धे पर आईए जी बताईए लड़की हूं लड़ सकती हूं यूपी में प्रेंका गांदी जी ने ये केंपें आया है और हमारे कांगरिस के प्रवक्ता साथी जो मित्र हैं वो बोल रहे हैं कि मद्ध्य प्रदेश में अत्याचार हैं यह तो मैं एक एक उगली अगर हमारी तरफ कर रहे हैं तो बाकी शेश उगलिया इनकी तरफ खुट कि लिए तो हम सब की तरफ हैं साथ निश्च्छ ने दी मद्ध्य प्रदेश को सशक्ती करन को लेकर फिर चाह लड़की के जन से लेकर अंतिम उस्ते सक उसका काम किया अगर बच्चियों को स्कूटी देने का काम किया तो मानिय शिवराज जी ने किया लाडली को अगर लक्षमी के रूप में पैचान दी तो निश्चत जुजनाओं का बंद करने का जो काम किया वो निश्चत रूप से आज लड़की हूं लड़ सकती हूं तो निश्चत रूप से वो उसकी और इंगित करती क्योंकि शरजी नौसो तेहतर वचन दिये थे कमलनाज जी ने उस समय पे जब वक्ते बदलाओं की बात की थी आपन हम समझ गया कि आज का विशे किस दिशा में जाने वाला है तो जब वो मुख्यमंत्री बने थे जो उन्होंने वचन दिये थे दस्दत सलाई मशीन देना कोई मुझे नहीं रखता है कि उनको पांच साल का इंतजार करना पड़ता और मैं ग्रामील महिलाओं को दस्दत करके खिलाफ तके खिलाफ खिलाफ दक्यान कामला सरकार के खिलाफ किया था कि हमें हमारे जो भुक्ताने कञ्यादान योजना के जो आप नहीं मिल पा रहा है तो यह इनकी कथनी और करनी में अंतर है और काट की आंडी बारबार नहीं चड़ती है अब आप लाडली को लक्षमी हम तो मानते ही है और आप देखेंगे चरजी एक से एक सिकंड कोई भी कारेकरम होता है मद्यपरजेश सरकार का तो सबसे पहले उ सक्षमी योजना का पैसा दूसरे मदों में खर्च हो चुका है आर्ट याई लगाने वाले आर्टी विस्ट को आज तक जवाब नहीं मिला सुन्जाई भूई और कन्या दानी योजना में आप 8000 दिया करते थे हमने क्या वनियार किये आपने क्या किया आप 2018 का अपने द्र परसेंट को याएगा साथ परसेंट आता तो आप उसको लेप्टॉप देते अगर बहलाओं को निशन क्यात्रा करा दे किसानों को आप 500 करोल का अलगसर पैकेज देते आपने कहा था कि गैस पर हम सो रुपे कि अलग से रहेंगे कहा नहीं मैं लूंगा जवाब इसका लू का काफी इस माइने में प्रभाव है कि वह समवेदी चहरे के साथ सामने आते हैं और कॉंग्रेस को निश्चित तोर पर अगर उत्तर प्रदेश की तरह मध्यप्रदेश में भी आदी आबादी तक अपनी पैट करनी है तो उसको कुछ योजनाओं के बारे में भी बहुत ग पी के मुकाबले कॉंग्रेस में इस टकर का कोई जो आदी आबादी के बीच में गहरा प्रभाव रखता हो ऐसा कोई राजनेता क्या आपको दृष्टिमान होता है नजर आता है जी शरत जी इसमें कोई संदे नहीं है कि शोराज सिंग चोहान है वो जनता से कनेक्ट है और लंबे समय से चूंकि सत्ता में हैं करीब 15-17 साल से सत्ता में हैं तो जब सत्ता में होता है आदमी तो तरह तरह की योजनाओं सरकारी खर्च पे शुरू कर सकता है और उन्होंने की चाहिए वो लाली लक्षमी योजना हो चाहिए कन्यादान योजना हो और उसका फायदा लोगों को मिला है बच्चियों को मिला है जिनका जन्मुगा उनको एफडी उनके नाम पे की गई तो इसमें तो कोई संदे नहीं है कि शोरा सिंग चोहान ने जो जो योजना है चेह्रा है खाफी लोग्षमी भी हैं वो लेकिन मत्पրदेश में निश्यत तोर पे चेहरों की कमी है कंगरेस के पास आप देखिए कि कमलनाथ को लेके वन-मेन शो मुझे लगता है कि कंगरेस में तो वन-मेन शो चल रहा है दीगर जो नेता है वो भी किनारे हैं साइड मे हैं मुख्यमंत्री भी कमलनाज जी रहे एक बड़ा चेहरा था सिंदिया जी का कांग्रेस के पास जो एक ग्लेमर भी था उनके साथ और उनके साथ लोग भी थे लेकिन वो दुर्भाग के बाश अब बाहर चले गए हैं कांग्रेस की अपनी अंद्रूनी नजर नहीं आता जो इतना बड़ा प्रभाव रखता हो पूरे मत्रदेश में और दूसरी बात है कि जो कमलनाज जी में और शोराज सिंग जी में जो अंतर है वो यहीं अंतर है कि शुराज सिंग जी का जो connection है जनता से वो कमलनात में उसका अभाव है मुझे तो ऐसा भी बताया जाता है कि जब उनकी सरकार चली गई थी तो बाद में ये भी आदेश ये भी कहा गया कि वो कहते ते चलो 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 अब उसमें कितनी सच्चा ही मैं उसमें नहीं जाना जाता लेकिन इसमें कोई संदे नहीं कि आपको एक ऐसा चेहरा जरूर ढूरना पड़ेगा जो प्रदेश की महिलाओं को आकर्षट कर सके यहां के मददाताओं को आकर्षट कर सके और उसके लिए अब कांग्रेस किस चेहरे को सामने लाती है यह देखना बड़ा आगे देखना होगा इसके भवश्य के गर्त में है हो सकता है कोई ऐसा चहरा अचानक आजा है सामने क्योंकि चहरे पे ही चुनाओ लड़े जाते हैं आप देखे कि चहरा मोदी जी का हो या योगी जी का हो ये निश्यत तोर पर चहरे पे ही चुनाओ लड़े जा रहे हैं और उनकी नीती नीती है तो सेकंडरी हो जाती है चहरा कौन सा है वो हमें क्या दे सकता है ये बहुत मात्पूर्ण हो जाता है मद्दाता के लिए तो कांग्रेस के लिए अब ये सबसे बड़ा संकट जो मुझे लगता है वो है चेहरे का अब वो उस संकट को कैसे दूर करते हैं ये उनका अपना एक स्टेडिजी हो सकती है आपने जो सवाल खड़ा किया कमलनाज जी की कारेशेली और शिवराज जी से उसकी तुलना करके उसमें कुछ अब्जर्वर्स ये भी मानते हैं कि शिवराज जी जी ऐसे नेता हैं जो मध्यप्रदेश में अपने विक्तित्तों के साथ रच बस गए हैं जिसको आप कहते हैं कि एक वो वर्षा जो होती है जो जमीन के भीतर तक पहुँच जाती है और ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करती है कमलाज जी का मध्यप्रदेश से रिष्टा एक मुख्य मंतरी के तौर पर या PCC चीव के तौर पर मुख्यमंतरी तो बाद में जब वो जून 2018 में मध्यप्रदेश आते हैं तो ना वो मध्यप्रदेश में ठीक से बरसे हैं ना नीचे तक पहुंचे हैं और कोशिश यह रहती है कि कारेशायली समझ जाये पूरा मद्यप्रदेश उनको उतना वक्त उनके पास नहीं रहा है अभी तक कि मद्यप्रदेश उनको बहुत अच्छे से जिस तरह से शिवराज जी ने अपने को मिनिकेट किया है कमनलाज जी उस तरह कमिनिकेट कर पा आए तो ये अंतर सायद हो सकता है आप कुछ कहना भी चा रहे थे सवधेश जी कुछ और नःए सवधी नहीं मैं पेले दुर्गेश जी कुछ कहना चाह से डॉक्ट दुर्गेश देखे शरजी जैसा भड़ साप ने कहा कि चैरा कांग्रेस के पास कोई नहीं है तो निश्चत रूप से कोई महिलाज में तो कोई नितरी नहीं है इनके पास जो जो इस चीज को आगे बढ़ा पाए और साथ ही साथ जो इनके पूर मुख्यमंतरी कमल नाजी है जब वो मंच स आधी आबादी का अपमान करते हैं आइटम जिसे शब्दों का इस्तमाल करते हैं तो निश्चित रूप से वो जो आधी आबादी है उसको से नहीं मैं बच रहा हूं पर पर जो यह जो इन बातों को लेकर जोता के अगर लड़की हूं लड़ सकती हूं पहले भी कॉंग्र आप जिन चीज़ों जो यह केंपेंड को जो टेग लाइन को लेके चल रहे हैं तो लड़ाई किस बात की शरच कोई लड़ाई हम लड़की भी क्यों लड़ने आएगी वो निश्चत रूप से अपने अधिकारों की अगर बात करने वाली बात है तो वो अधिकार हमारी सरक आप देखेंगे शिवराज जी जब मुख्यमंत्री नहीं थे तो भी उन्होंने हजारों ऐसे ऐसी कन्याओं का कन्यादान किया था हर साल हम लोग उनके कारिक्रमों में वहां पे शामिल होते थे बड़े-बड़े कारिक्रमों के माध्यम से हजारों की तादाद में उन्हों अधि ने वर्प की रियक्षन दूँगा दो तरह की बाते होती है को सिवराज सिग जी वागई कलाकार नेता है और ओर उवरे तैली विजरिशा होते हैं तो यह 17 साल के 18 साल चल रहा है इस अगर जी एक साल को बढ़ाते तो आज तक 17 और बढ़ चुका होता लेकिन उन्हें कुछ किया नहीं यह गोच्छाय कर सकते पर करें कुछ नहीं एक लड़की नियमा वर का पूरा परिवार दस पुट गहरे गड़े में गाल दिया नियाए मागने के लिए वह पैदल चलकर आई क्या उसको नहीं लीजिए जल्दी दिए चली जल्दी जल्दी में चैतने जी की तरफ चलूँगा ची कर रहें कमलंाजी की जो यह अनुबह की बात कर रहें अगर अनुबह होते तो निक्चत रूप से काम करके जाते और बिज् जी बताएं बस आपका concluding निमार का आपका समाप्त करते हुए टिपणी जी देखिए वो ही जो जो सबसे महत्पूर्ण जो जो सबसे महत्पूर्ण बात जो आप भी कह रहे हैं हम भी कह रहे हैं कि जो चेहरे की एक कमी है वो कांग्रेस के लिए निश्यत तोर पे एक संकट की इस्तिती तो है क्योंकि अगले साल चुना होने वाला है आप कैमपेन बहुत अच्छा लाएं इसमें कोई संदे नहीं कि लोगों का अगर महिलाओं को आप जागरू कर रहे हैं और उनको अपने अधिकारी को प्रतिश सचेत कर रहे हैं तो बहुत अच्छा कैमपेन है लेक कांग्रेस के पास शुराज सिंग के तुलना में बिल्कुल अच्छा लगता है कि शुराज सिंग जिस तरह से कनेक्ट हैं जनता के साथ वो ना कमलना जी के पास जागर बड़ा सवाल दोनों ही पार्टीयों के लिए ये है कि लाड़ली लक्ष्मी और निखर जाएगी अग आपके पास कितनी ऐसी महिला लीडर्स हैं जो संगठन में टॉप औहदे पर रही हैं फिर सरकार बनती है तो वहां टॉप मंच पर रही हैं क्योंकि ये लड़की लड़त भी सकती है जब आप उसको राजनीतिक नारों से बाहर निकाल कर फिरदे से सम्मान से आप जगे दे में इंद्रिया गांधी के रूप में दिखाया है मौका मिला है बीजेपी में तो सुष्मा स्वराज बनकर दिखाया है मौका मिला है तो एवरेस्ट पे बचेंद्री पाल बनकर दिखाया है मौका मिला है तो अंतरिक्ष में कलपना वर्मा बनकर बताया है कहीं कमी नहीं है सर कहीं कमी नहीं कमी सिर्फ सोच में है और इसी लिए यह राजनीतिक नारे हम सुनते तो जरूर हैं लेकिन इनसे बहुत हमारे उपर असर नहीं आता तो आये सही मौका है कि 2022 की इस बेला में दोनों ही राजनीतिक दल क्यों ना यह संकल्प लें कि वो चुनेंगे लाडली लक कियों को भी और उनको बहुत गरिमा से राजनीति में महत्वपूर्ण पदों पर प्रतिस्थापित करेंगे शुब कामना हैं आप दोनों को इसके लिए धन्यवाद दुर्गेश जी धन्यवाद स्वदेश जी और धन्यवाद चैतनेवड़ जी आगे देखिए हमारी खास पेच करेंगे विकास का गड़ा चातीज गड़ा नमस्काल